आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। assam गवर्नमेंट के अंदर 7500 पदों पे टीचर्स की vacancies आई है। 7500 की vacancies बहुत ज़्यादा होती है। ऐसी vacancies आपको दोबारा देखने को नहीं मिलेगा। सो इस वैकेंसी के लिए आप सभी लोग अप्लाई कर लीजिएगा। Hello everyone, I am Noni and आप सभी को हमारे इस YouTube channel TheERA the education revolution of Assam पे स्वागत करते हैं। सो बिना देर के आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले vacancies देख लेते हैं। टोटल vacancies 7500 है। सो अगर किसी को जॉब चाहिए उसके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होने वाली है, क्योंकि 7500 एक बहुत बड़ा नंबर है। सो इसके लिए आप ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि इसमें मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं आपके। सो इसमें आगे क्या दिया वो भी देख लेते हैं। नेम ऑफ पोस्ट। सो आप कौन कौन से vacancies के लिए अप्लाई कर सकते हो। पहला तो है आपका ग्रेजुएट टीचर आर्ट्स के लिए, फिर आपका आता है graduate teacher science, Hindi and Sanskrit. अगर आपको इससे जॉब मिल जाती है तो आपको हाई स्कूल में पढ़ाने के लिए मिलेगा, जो आपके DSE के अंदर आता है। DSE का मतलब directorate of secondary school. Next देख लेते हैं अभी अभी इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं। Starting date for apply online is 29/12/2022। Last date to apply online is 31 January 2023। So आपकी थर्टी फर्स्ट की जनवरी आपकी लास्ट डेट होने वाली है, इससे पहले आप अप्लाई कर लीजिएगा। एज लिमिट देख लेते हैं। एज लिमिट आपकी 1 जनवरी 2022 से देखी जाएगी। अगर आपकी एज 18 ईयर्स है 1 जनवरी 2022 तक तो आप अप्लाई कर सकते हो, और आपकी एज 40 ईयर्स क्रॉस नहीं होनी चाहिए इस तारीख तक, ठीक है। Age relaxation S C S T और पी डब्ल्यू का, अ, 5 ईयर्स होता है, और यू आर का कोई एज रिलैक्सेशन नहीं होता है। अभी आगे देख लेते हैं। अगर आपको नौकरी मिल जाती है, आपका पे स्केल 14,000 रुपीज़ से लेकर 70,000 रुपीज़ तक हो सकती है। आपका grade pay 8,700 rupees per month होगा, प्लस ऑल द अलाउंसेस। आपके जितने भी अलाउंसेस रहेंगे, आ, हाउस रेंट अलाउंसेस, आ, क्या टी ए डी ए मिला के सभी अलाउंसेस मिला के आपका 15 टू 20,000 या उससे ज़्यादा बन सकता है, ठीक है। आगे देखते हैं अभी अभी नेक्स्ट देख लेते हैं कंडीशन ऑफ रिक्वायरमेंट। सो आपके पास मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए इन पोस्ट को अप्लाई करने के लिए। अगर आप ग्रेजुएट टीचर आर्ट्स के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपके पास ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए विथ 50% मार्क्स। आपका परसेंटेज 50% होना ज़रूरी है, और आपके पास बी एड डिग्री भी होना ज़रूरी है, ठीक है। अभी नेक्स्ट देख लेते हैं ग्रेजुएट टीचर साइंस के लिए। इसके लिए भी आपका सेम ही है, आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए विथ 50% मार्क्स, प्लस आपके पास बी एड डिग्री भी होना कंपलसरी है। और तीसरा पॉइंट ये कह रहा है कि अगर आपने TET में अपेयर किया तो आपके पास 60% मार्क्स होना ज़रूरी है in both the papers, paper 1 और पेपर 2 में, अगर आप यू आर कैटेगरी से हो। और अगर आप दूसरे कैटेगरी से हो ना, आपके पास 55% ऑफ मार्क्स होना ज़रूरी है, ठीक है। अभी आगे देखते हैं।
Minimum qualification for Hindi. So अगर आपको हिंदी टीचर बनना है तो उसके लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या है? फर्स्ट पॉइंट में ये कहा है कि आपके पास 50% मार्क्स होना ज़रूरी है इन ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन, और आपके ग्रेजुएशन में एक सब्जेक्ट आपका हिंदी होना चाहिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट ये कह रहा है कि आपके पास बीएड डिग्री होना ज़रूरी है और हिंदी के लिए बीएड डिग्री आपका पारंगत से होना पड़ेगा, ठीक है। तीस, तीसरा पॉइंट ये कह रहा है कि अगर आपने TET अपियर किया 60% मार्क्स यूआर के लिए और 55% मार्क्स पीडब्ल्यूडी और अदर कैटेगरीज के कैंडिडेट्स के लिए होना ज़रूरी है। अभी आगे देखते हैं minimum qualification for Sanskrit. Sanskrit teacher बनने के लिए आ, क्या रिक्वायरमेंट्स है, ठीक है। Same as arts and science. Arts and science का जैसा था ना वैसे ही होगा कि आपका फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स या fifty percent marks in graduation और पोस्ट ग्रेजुएशन, उसके बाद आपका बीएड होना ज़रूरी है और TET का जो क्राइटेरिया था ना वही अप्लाई हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। सो अभी नेक्स्ट देखते हैं criteria for selection of graduate teacher arts and science. So post की सिलेक्शन के लिए क्राइटेरिया क्या होगा? आपका इसमें कोई एग्जाम नहीं होगा, इन सबको मिला के आपका टोटल मार्क्स बनेगा, जिसका सबसे ज़्यादा आएगा उसको पोस्ट मिल रहा होगा, ठीक है। सो पहला पॉइंट देखते हैं, 100 marks on percentage of marks in BA, BCom, BSc examinations. The marks obtained in major और honours shall be taken into consideration. So आपके, अ, ग्रेजुएशन में आपको कितने परसेंटेज ऑफ मार्क्स मिले ना, उतना ही आपको मार्क्स मिल रहा होगा, बिकॉज परसेंटेज काउंट होता है 100 के बेस पे और यहाँ टोटल मार्क्स 100 है। सो आपको जितना परसेंटेज मिलेगा आपको उतना मार्क्स यहाँ से मिल रहा होगा, ठीक है, ग्रेजुएशन का। सेकेंड नंबर पॉइंट देखते हैं, 100 marks on percentage of marks obtain in higher secondary final examination. आपका 12 का जितना परसेंटेज होगा ना उतना ही मार्क्स इधर भी ऐड हो रहा होगा। वही बात, आ, 100% परसेंटेज होता है ना, इसलिए 100 मार्क्स बेस है। सो आपको जितना परसेंटेज मिलेगा उतना ही आपको मार्क्स मिल रहा होगा। थर्ड पॉइंट देखते हैं, 100 marks on percentage of marks obtain in BT and BEd final examination. आपका बीटी या फिर बीएड में जितने परसेंटेज मार्क्स आएँगे उतना ही आपको मार्क्स मिल रहा होगा। या बीटी का मतलब होता है बैचलर इन टीचिंग, ठीक है। सो आपका फोर्थ नंबर पॉइंट पे क्या दिया है, 100 marks on percentage of marks obtain in TET examination और 60 marks teachers who have served 15 years in a high or higher secondary school but unable to qualify TET. Teachers having both will have more advantage. So 100 marks उनको दिया जाएगा जिसने TET क्लियर कर रखा है, और 60 मार्क्स उन टीचर्स को मिला होगा, मिलेगा जो TET क्वालिफाई नहीं कर पाए बट उन लोगों ने 15 years on a contractual basis किसी भी हाई स्कूल में सर्व किया हो, ठीक है। बट अगर किसी के पास दोनों ही एक्सपीरियंस है, 15 इयर्स सर्व किया है कि, अ, किसी स्कूल में और TET भी क्लियर करके रखा, तो उनको 160 मार्क्स इससे एक्स्ट्रा मिल रहे होंगे, समझ गए। अभी, आ, अभी पॉइंट नंबर 5 देखते हैं, 25 marks for 1 year teaching experience and 50 marks for 2 years teaching experience. So अगर आपका एक साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है तो आपको 25 मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेगा, अगर दो साल का है तो 50 मार्क्स एक्स्ट्रा मिल रहा होगा, ठीक है। सिक्स है 10 मार्क्स फॉर एनसीसी, एनसीसी के दस, दस मार्क्स मिलेंगे आपको। Point number seven, 10 marks for participating in a recognise sport at national level representing Assam. So अगर आपने किसी भी स्पोर्ट में अपनी स्टेट को रिप्रेजेंट किया नेशनल लेवल पे तो आपको 10 मार्क्स एक्स्ट्रा मिल रहा होगा। आप चाहे क्रिकेट खेल लो, बैडमिंटन खेल लो, फुटबॉल खेल लो, यार कोई भी स्पोर्ट्स, ठीक है। Point number 8, 10 marks for achievement in fine arts and cultural activities representing Assam at national level. So अगर आपने कोई भी कल्चरल एक्टिविटीज या फिर फाइन आर्ट्स में नेशनल लेवल पे assam को रिप्रेजेंट किया ना, तो आपको उसका भी 10 मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेगा। सो इन सबको जोड़ के ना जिसका सबसे ज़्यादा मार्क्स हो रहा होगा उसको नौकरी मिल रही होगी, ठीक है। सो जिसके पास भी ज़्यादा अचीवमेंट्स है उसका ज़्यादा मेरिट है, उसको ज़्यादा फायदा भी होगा, ठीक है। सो अगर आपको लगता है इनमें से आपके पास ज़्यादा वो है क्वालिफिकेशन है ना, तो आप लोग अप्लाई कर लीजिएगा, बिकॉज इसके बेसिस पे ही मेरिट बनेगा। अगर आपके सबसे ज़्यादा है तो आपका सिलेक्शन हो रहा होगा, ठीक है। अभी आगे देख लेते हैं। सो लास्ट आपको अप्लाई कैसे करना है, W W dot Madhyamik dot Assam dot gov dot in, इस पर आपको लॉगिन करना है। इसके बाद आपको ऑनलाइन फॉर्म मिलेगा, इसमें से आपको फिल कर देना है तो उनके पास चला जाएगा, ठीक है। और आपका ऑनलाइन फिलिंग थर्टी फर्स्ट जनवरी तक है, उससे पहले पहले कर लीजिएगा, बिकॉज ये vacancies दोबारा आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, सभी लोग इसको ग्रैब कर लीजिएगा, बहुत लोगों को इससे नौकरी मिलेगी, ठीक है। इसलिए आप जल्द से जल्द अप्लाई कर लीजिएगा। बहुत लोगों को इस नौकरी के बारे में पता नहीं होता है। अगर आपको लगता है आप एलिजिबल हो, आपके पास ये सब क्वालिफिकेशन है ना, तो जल्दी से अप्लाई करिएगा, बिकॉज मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा है इस पर। अगर आपको किसी भी गवर्नमेंट जॉब की अपडेट सबसे पहले चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और इस चैनल पे हम उस एग्जाम की कंप्लीट प्रिपरेशन भी कराएंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए सी या।